Sports Live देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन, जहां भारतीय टीम अगले महीने चार मैचों की टी सीरीज के लिए अब दक्षिण अफ्रीका का दौरा करेगी। शुक्रवार को भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने Team India का ऐलान कर दिया है। इसमें surya kumar yadav को कप्तानी मिल गई है। बता दें कि भारतीय टीम का यह दौरा 8 नवंबर से शुरू हो जाएगा। इस सीरीज के लिए बीसीसीआई ने युवा खिलाड़ियों को टीम में मौका दिया है। चार मैचों की टी सीरीज के लिए चुने गए स्क्वाड में हार्दिक पांड्या और संजू सैमसन जैसे अनुभवी खिलाड़ियों के आपको बता दें कि साथ साथ तिलक वर्मा, रिंकू सिंह, रमनदीप सिंह और विजय कुमार विशंक जैसे उभरते सितारे को भी इस बार टीम में मौका दिया गया। हाल ही में भारतीय टीम ने बांग्लादेश के खिलाफ शानदार जीत दर्ज की है। अब टीम surya kumar yadav के नेतृत्व में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जीत दर्ज करने का लक्ष्य लेकर मैदान पर उतरेगी। साथ ही रमनदीप सिंह और विजय कुमार विशंक जैसे खिलाड़ियों को घरेलू cricket खेलने का फायदा मिला है। आईपीएल और इंडिया ए के लिए प्रभावित करने के बाद टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय स्क्वाड में अब उनको शामिल किया गया है। साथ में मयंक यादव के चोट के कारण बाहर हो गए हैं। आपको बता दें भारतीय टीम के इस दौरे पर तेज गेंदबाज मयंक यादव नजर नहीं आएंगे। बीसीसीआई की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार वह चोट के कारण चयन के लिए उपलब्ध नहीं थे। मालूम हो कि हाल ही में पीठ की चोट से उबरकर भारत बनाम बांग्लादेश सीरीज के जरिए उन्होंने वापसी करने वाले मयंक ने दो मैचों में दो विकेट लेकर काफी प्रभावित किया था, लेकिन वो इस सीरीज में नजर नहीं आएंगे। इसके अलावा शिवम दुबे भी इस टीम का हिस्सा नहीं होंगे। इस दौरे पर भारतीय ऑलराउंडर शिवम दुबे नहीं जा रहे हैं। वह पीठ की चोट के कारण खेल से बाहर हो गए हैं। बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज से भी वह बाहर ही हो गए थे। भारतीय टीम को दुबे की अनुपस्थिति खास तौर पर खल सकती है। उनका स्क्वाड में नहीं होना टीम के लिए एक बड़ा झटका भी कहा जा सकता है, क्योंकि वो बैटिंग भी कर लेते हैं और साथ ही गेंदबाजी भी अच्छी करते हैं। इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ आपको बता दें चार टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज के लिए जो टीम चुनी है वो मैं आपको बता देता हूं। surya kumar yadav कप्तान है, अभिषेक शर्मा इस टीम में है, संजू सैमसन विकेटकीपर बल्लेबाज, रिंकू सिंह, तिलक वर्मा दिखेंगे आपको, Jitesh Sharma backup wicketkeeper, Hardik Pandya, Axar Patel, Ramandeep Singh, Varun Chakravarthy, Ravi Bishnoi भी हैं, अर्शदीप सिंह है, विजय कुमार विशंक इस टीम का हिस्सा है, आवेश खान है और साथ में यश दयाल को भी जगह मिली है। दक्षिण अफ्रीका दौरे का पूरा कार्यक्रम क्या रहने वाला है, कब कब मैचेस होंगे वो आपको बता देते हैं। पहला टी ट्वेंटी जो है आठ नवंबर शुक्रवार के दिन डरबन के मैदान पर होगा। दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला दस नवंबर को रविवार के दिन गगबैरा जगह है वहां पर खेला जाएगा। तीसरा टी ट्वेंटी जो है वो तेरह नवंबर को बुधवार के दिन सेंचुरियन के मैदान पर होगा और चौथा और आखिरी टी ट्वेंटी पंद्रह नवंबर शुक्रवार को जोहान्सबर्ग के मैदान पर खेला जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि जिस तरीके से हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में Team India ने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया, surya kumar yadav की टीम इस बार दक्षिण अफ्रीका में डिफरेंट कंडीशंस में जहां पर तेज गेंदबाजों को काफी मदद मिलती है, वहां पर Team India जो है अपना दमखम दिखाएगी और सीरीज अपने नाम करेगी। फिलहाल इस स्क्वाड पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा।